अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है उन लोगों के लिए जो कराची से इस्लामाबाद rawalpindi जा रहे हैं। मैं भी जा रही हूँ जी यहाँ पे कराची कैंट और पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। ऐसी इन्फॉर्मेशन दूंगी कि आपको यूट्यूब में ऐसी वीडियो नहीं मिली होगी। तो जी मेरे फादर जा रहे थे rawalpindi और हम लोगों ने जो ट्रेन की थी वो Tezgam थी, सेवन अप यहाँ से जा रही होती है। अंदर गए हैं जी, यहाँ पे डिपार्चर के सारी की सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है। स्टॉप करके दिखा देती हूँ, आप लोग यहाँ से इस तरह से देख लेते हैं कौन सी डिले है कौन सी नहीं है। अंदर जा रहे हैं जी स्टेशन के और यहाँ पे इस तरह से स्टॉल्स वगैरह आपको मिल जाते हैं, खाने पीने की हर चीज़ यहाँ से आपको मिल जाती है, चाय वगैरह भी मिल जाती है। ठीक है जी, प्लेटफॉर्म नंबर वन पे हूँ पहले मैं, फिर जी अनाउंस हुआ कि प्लेटफॉर्म नंबर थ्री पे आएगी Tezgam सेवन अप। तो थ्री जो प्लेटफॉर्म है वो ऊपर से हमने फ्लाईओवर क्रॉस करके जाना होता है। कुली को आप लोग हायर कर लिया करें तो वो आपका सामान इजीली ले जाएगा और एग्जैक्ट उसी जगह पे पहुंचाएगा। अच्छा जी, अब हम जिस जगह पे खड़े हैं ये प्ले प्लेटफॉर्म नंबर थ्री है और ये ट्रेन आ चुकी है Tezgam सेवन अप। ठीक है जी, इसमें इकोनॉमी भी है, एसी स्लीपर भी है और बिजनेस क्लास भी है, डाइनिंग भी है। हम लोगों ने जो कराई है वो है जी एसी स्लीपर है। तो जी बड़ी मेहनत से और ज़बरदस्त वीडियो बनाई है। इतनी इन्फॉर्मेशन आपको किसी भी चैनल पे किसी भी वीडियो में नहीं मिलेगी क्योंकि मैंने बहुत सर्च किया है, उसके बाद मैंने सोचा कि एक वीडियो मुझे बनानी चाहिए। अच्छा जी, एसी स्लीपर का ये जो बोगी है अंदर हम एंटर हो रहे हैं, ये कुछ इस तरह से पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगी। तो ये केबन फॉर टू है, ठीक है, टू पर्सन्स का है। टू पर्सन्स का केबन किस तरह से होता है, क्या फैसिलिटीज़ हैं क्या नहीं है, तो वो भी सारी की सारी बताऊंगी। और कुली को जब आप लोग सामान दे देते हैं तो वो आपसे तकरीबन तीन सौ चार सौ लेता है और आपको एग्जैक्ट जगह पे पहुंचा देता है। अच्छा जी, इसका टिकट भी बताऊंगी और इसमें जो फैसिलिटीज़ हैं वो भी बताऊंगी और एक दो ट्रिक्स बड़े अच्छे हैं, आप लोगों को बहुत पसंद आने वाले हैं, वो वो भी आप सबसे शेयर करूंगी। अच्छा जी, यहाँ पे इसी ट्रेन के साथ इकोनॉमी भी होती है, उसकी प्राइसेस अलग हैं, बिज़नेस की अलग हैं और एसी स्लीपर की अलग हैं। पंद्रह मिनट लेट थी यहाँ पे ट्रेन, जब यहाँ से रवाना हुई है तो पंद्रह मिनट तो यहीं से लेट हो गई थी। अब देखते हैं कि कितनी लेट होती है या एग्जैक्ट टाइम पे पहुंचती है, इसके लिए आपको वीडियो देखनी पड़ेगी। तो कैंट स्टेशन से ये यहाँ से जा रही है और कैंट के बाद ये ड्रिग रोड पे जाके रुकती है और तकरीबन पाँच दस मिनट के लिए।
अच्छा जी, यहाँ पे आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई मैं तो गई नहीं हूँ और ट्रेन तो चली गई है, तो मैं कैसे इन्फॉर्मेशन दूँगी। तो जी यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया है कि मेरे पेरेंट्स आए हुए थे, तो वो वापस जा रहे थे और एसी स्लीपर से। तो अब आगे की वीडियो उन्होंने मुझे प्रोवाइड की है, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दी है। मैं अभी यहाँ कैंट स्टेशन की आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ कि यहाँ से क्या कुछ है। अच्छा जी, यहाँ पे आपको होटल्स भी मिल जाएंगे और लेडीज़ और जेंट्स दोनों का यहाँ पे वेटिंग रूम्स भी अवेलेबल हैं। ठीक हो गया, मैं वापस जा रही हूँ और पार्किंग के एटी रुपीज़ चार्ज करते हैं। इंस्ट्रक्शंस इस तरह से लिखी गई हैं। पार्किंग में आप लोग कहीं पे भी ऐसे ही पार्क नहीं कर सकते गाड़ी, क्योंकि वो फिर उठा के ले जाते हैं। ठीक है, आपको प्रॉपर पार्क करनी है गाड़ी, फिर ही आप लोग अंदर जाइएगा, क्योंकि रश बहुत ज़्यादा होता है यहाँ पे। ओके जी, मैं सर सैयद में गई थी 2019 में और क्या फैसिलिटीज़ थी, लेकिन थी यही वाली बोगी एसी स्लीपर। उस वक़्त क्या फैसिलिटीज़ थी और अब क्या वही फैसिलिटीज़ हैं नहीं हैं, ये भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे जी वो वीडियो स्टार्ट करते हैं जो कि ट्रेन की है। तो ट्रेन जी चल पड़ी है यहाँ से और इसके साथ साथ मैं अब आपको बताने वाली हूँ यहाँ का इस वाली ट्रेन का एसी स्लीपर का टिकट और किस तरह की अंदर ये फॉर टू पर्सनस का जो केबन है वो कैसा है। अच्छा जी, टिकट की सबसे पहले बात करूं तो टिकट है जी एसी स्लीपर का फॉर टू पर्सनस का, इसमें से एक पर्सन का तेरह हज़ार एक सौ का टिकट है। ये आपका एक साइड का वन पर्सन का तेरह हज़ार एक सौ का है। इसमें फैसिलिटीज़ क्या क्या हैं वो भी बता रही हूँ। ये दो बंदों का है, यहाँ पे आराम से दो बंदे जा सकते हैं। एक ऊपर की सीट है, एक नीचे की है। ठीक है, ये ऊपर की है, नीचे की मैंने आपको दिखाई है प्रॉपर, दोबारा से दिखा देती हूँ। यहाँ पे लाइट्स वगैरह अवेलेबल होती हैं हर सीट के साथ। ठीक हो गया। और काफ़ी अच्छा छोटा सा केबन होता है, लेकिन बहुत अच्छा प्राइवेसी भी मेंटेन रहती है और बहुत इजीली इतना लंबा सफ़र हो जाता है। अच्छा जी, नीचे वाली जो सीट है वो भी आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ। बहुत कंफर्टेबल सीट्स हैं यहाँ पे और बड़ी बड़ी सीट्स हैं, तो जितना भी हाइट में लंबा इंसान होगा वो इजीली यहाँ पे एडजस्ट हो सकता है, आराम कर सकता है। ठीक है, सीट्स आप लोग देख रहे हैं, इनकी लेंथ भी काफ़ी ज़्यादा है और विड्थ भी काफ़ी ज़्यादा है, ऊपर नीचे दोनों सेम साइज़ की हैं। अच्छा, ऊपर की सीट आप लोग बंद खोल भी आ, सकते हैं। अगर वैसे ही आप लोग बैठ रहे हैं तो ऊपर की सीट आप लोग बंद ही कर दें तो ज़्यादा सही रहेगा। इसके साथ ही ये जो सारा आप देख रहे हैं, यहाँ पे आप लोग अपना खाने पीने का सामान रख सकते हैं, अपने ब्लैंकेट्स वगैरह रख सकते हैं और बाकी जो सामान है आपके हैंड कैरीज वगैरह वो सामने भी जगह होती है और सीट के नीचे भी। यहाँ पे जी डस्टबिन भी अवेलेबल है, ऊपर एक टेबल है, फ़ैन यहाँ पे होता है, एसी, हीटर, ये दोनों चीज़ें अवेलेबल हैं, लाइट्स हैं यहाँ पे। और इसके अलावा जी अच्छा ये पूरा रूम छोटा सा बन जाता है, ठीक है। और डोर लगा हुआ है, वहाँ पे आपका नॉब भी लगा हुआ है, कुंडी वगैरह सारी लगी हुई है, तो बड़ा अच्छा सिस्टम है यहाँ पे। लाइट्स वगैरह का भी है। इसके अलावा जी यहाँ पे जो स्विच सॉकेट्स वगैरह हैं वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगी कि वो किस तरह के हैं। ओके जी, स्विच कुछ इस तरह के लगे हुए हैं, जस्ट आप लोग यहाँ से मोबाइल चार्ज कर सकते हैं, दैट्स इट. अच्छा, इसके साथ ही यहाँ पे वॉशरूम है, वॉशरूम भी आपको अंदर से दिखाऊंगी वो कैसा है। उसके साथ ही बताऊं, वॉशरूम के साथ ये वाली जो वॉल है यहाँ पे पहले एलईडी हुआ करती थी, अब नहीं है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये सारे स्विच वगैरह और घंटी वगैरह आपने किसी को बुलाना है तो वो होगा। सामान सारा इस तरह से आप लोग खाने पीने का रखेंगे। और बाकी जी वॉशरूम दिखा देती हूँ वॉशरूम किस तरह का है। तो वॉशरूम का सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि ये जो टू पर्सन्स का केबिन है उसमें डब्ल्यूसी अवेलेबल नहीं होती है, उसमें कमोड होती है। और जो फोर पर्सन्स का केबिन इसी तरह का है उसमें डब्ल्यूसी होती है। इसके अलावा बता दूं जी, छोटा सा वॉशरूम होता है यहाँ पे, पानी कभी होता है कभी नहीं होता है। मुस्लिम शावर यहाँ का ख़राब हो चुका था, तो ये चीज़ें अपने माइंड में रखिएगा। और वॉशरूम के लिए एक पानी का बड़ा केन आप लोग अपने साथ रख लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अच्छा जी, बाहर की साइड पे जो इनका कॉरिडोर है वो भी दिखा देती हूँ वो किस तरह का है। बिल्कुल छोटा सा होता है, वहाँ पे बैठने की जगह नहीं है। जैसे ग्रीन लाइन में एक एक सीट है, इसमें नहीं है, ठीक है। कुछ इस तरह का ये सारा कॉरिडोर है यहाँ का। और आगे तक मैं सारा आपको दिखा देती हूँ। ओनली वन पर्सन यहाँ से आ जा सकता है। लंबा सफ़र हो तो प्राइवेसी को मेंटेन करना और अपने सामान की हिफाजत करना ये एक टास्क होता है। और अगर आप लोग एसी स्लीपर में जाएंगे तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। ऊपर एलईडी होती है जी, अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा था, वरना यहाँ पे हर स्टेशन का मेंशन होता रहता है कि अब कौन सा स्टेशन आने वाला है। तो अभी जो है फ़िलहाल यहाँ पे आ, कुछ भी मेंशन नहीं हो रहा था। तो अब जब ट्रेन के अंदर बैठे हुए तो हमें तो नहीं पता भाई हम कहाँ तक पहुँच गए और हमने कहाँ तक जाना है। तो उसका एक बहुत ही अच्छा ट्रिक मैं आपको बताने वाली हूँ, मज़ा आ जाएगा आपको। वो भी आपको बताऊँगी कि कैसे आपने यूज़ करना है। अच्छा जी, दोबारा से बता रही हूँ, टिकट इसका है तेरह हज़ार एक सौ का। और अगर आपको पिलो ब्लैंकेट वगैरह पहले अवेलेबल होते थे, अब नहीं होते हैं। दो सौ का आपको मिलेगा जी पिलो और ब्लैंकेट एक पर्सन का, ठीक है। आपने दो लेने हैं तो टू टू हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से आपको मिलेगा। इसके अलावा जी अगर आपने चाय वगैरह पीनी है तो किसी स्टेशन पे आपको दो सौ का कप मिलेगा, किसी पे हंड्रेड का, किसी पे यहाँ पे आपको मिलेगा सत्तर रुपये का कप, ठीक हो गया। इसके अलावा जी यहाँ पे जो बिग स्टेशंस आते हैं वो तकरीबन पाँच से सात स्टेशन जो बिग स्टेशंस आते हैं जहाँ पे थोड़ा टाइम के लिए ट्रेन ज़्यादा रुकती है, तो आप लोगों को खाना पीना यहाँ वहाँ से मिल सकता है। अदरवाइज़ आपको ये लोग कोई फैसिलिटी नहीं दे रहे हैं खाने पीने की, तो आपने सब कुछ अपने साथ घर से लेके जाना है। तो खाने पीने का पहले ये लोग सारी चीज़ें देते थे, नाश्ता भी, खाना भी दोनों टाइम का और शाम की चाय भी। अब ये कुछ भी नहीं देते हैं, पानी तक नहीं देते हैं। इसलिए सब कुछ आप लोग अपने घर से बना के लेके जाएं, ऐसी चीज़ें बना के लेके जाएं ताकि वो आ, आपके तकरीबन तीस घंटे तक के लिए वो चीज़ें ख़राब नहीं हों, ठीक है। और और क्या चीज़ थी जी उसके अलावा जी फ़ूड का मैंने आपको बता दिया है। पहले स्विच वगैरह होते थे, आप लोग काफ़ी काम कर सकते थे, चाय वगैरह बना सकते थे, अब ये फैसिलिटीज़ नहीं है। अच्छा जी, इस ट्रेन के जो टोटल स्टेशंस हैं वो 28 स्टेशंस हैं, जो बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। और जो ट्रेन की स्पीड है वो मैक्सिमम 106 पे जाती है, ठीक है, वरना ट्रेन की स्पीड काफ़ी स्लो है। मे बी फॉग की वजह से हो, लेकिन आजकल इस तरह से है। और ये ट्रेन तकरीबन चार से पाँच घंटे आजकल लेट हो रही है, ठीक है। वैसे इसका टाइम है शाम साढ़े पाँच बजे ये निकलती है और अगले दिन रात को सवा आठ बजे इसने पहुंचना होता है, लेकिन ये ट्रेन पौने छः बजे निकली है और अगले दिन रात को ग्यारह बजे ये पहुंची है, ठीक है। लेकिन आजकल जो इसका टाइम है वो रात तकरीबन सवा बारह तक ये गाड़ी पहुंच रही है, तकरीबन चार से पाँच घंटे लेट। अच्छा, ट्रेन लेट पहुंच रही है तो सिर्फ ये ट्रेन लेट नहीं पहुंच रही, ट्रेन सारी की सारी लेट पहुंच रही हैं। ये वो ट्रेन है जो कम से कम लेट हो रही है, ठीक है, वरना जो ग्रीन लाइन है वो आपको 22 घंटे में पहुंचा देती है, लेकिन वो भी लेट हो रही है तकरीबन डेढ़ से दो घंटे, कभी तीन घंटे। ठीक हो गया जी। ये ट्रेन काफ़ी अच्छी है, Tezgam सेवन अप जो कराची से rawalpindi तक जाती है और rawalpindi से जो कराची तक आती है वो Tezgam एट डाउन है, एट डी एन। वो आगे मैं आपको बताऊंगी कि वो किस किस तरह से हैं और क्या क्या नाम है इनके। तो जो कराची से जाती हैं वो सारी अप में होती हैं, जो वहाँ से आती हैं वो सारी डाउन में होती हैं। डाउन को डी एन मेंशन करते हैं। अच्छा, इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं बताना भूल गई कि वॉशरूम्स में कोई भी आपको साबुन या ये हैंड वॉश वगैरह नहीं मिलेगा, तो आप लोगों को ये साथ लेके जाना पड़ेगा। 2019 से लेके अभी तक बहुत सारी चेंजिंग आ चुकी हैं। पहले फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा थी यहाँ पे, अब कोई भी फैसिलिटी यहाँ पे नहीं है। तो आप लोग जब भी जाएंगे तो इन सारी चीज़ों का ख्याल करेंगे। खाना पीना आप लोग साथ लेके जाएंगे, वरना आपको बड़े स्टेशन से पहले यहाँ पे आ जाते हैं, वो आपसे पूछेंगे कि आपको चाय कॉफ़ी चाहिए, कोई जिंगर चाहिए, पिज़्ज़ा चाहिए आपको ब्रोस्ट चाहिए, चरगा चाहिए, नान चने चाहिए, जो भी आपको खाना पीना चाहिए वो ये लोग आपको प्रोवाइड करते हैं। अच्छा, कुछ लोगों को पकोड़े बहुत अच्छे लगते हैं, जैसे मेरे फादर को सफ़र में पकोड़े बहुत अच्छे लगते हैं, तो हर स्टेशन पे आपको पकोड़े वगैरह नहीं मिलेंगे, लेकिन ये जो बाकी मैंने पहले चीज़ें बताई हैं वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी और प्राइसेस जो हैं वो आपको डबल में मिलेंगी। इसके अलावा ये भी नहीं पता कि वो खाना किस तरह का होगा टेस्ट में और बाकी हाइजीन के हवाले से। ठीक है, बेहतर यही है आप लोग अपना खाना साथ लेके जाएं, फॉइल पेपर्स में या आप लोग डिस्पोजेबल जो बॉक्सेस हैं उसमें लेके जाएं तो सही रहेगा। ठीक हो गया है जी। तो अब जी मैं एक और चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाली हूँ। जब यहाँ पे जी कुछ नहीं पता होता कि हम लोग कौन से स्टेशन पे अभी हैं या कौन सा स्टेशन अब नेक्स्ट आने वाला है या हम कितना लेट हो चुके हैं और कब तक पहुँचेंगे, तो इसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ है जी एक ऐप। बहुत अच्छा ऐप है, हमने खुद यूज़ किया, आप लोग खुद ट्रेन में बैठ के यूज़ कर सकते हैं, आपके घर वाले अपने घर में बैठ के यूज़ कर सकते हैं। आपको पता चल जाएगा कि ट्रेन अभी कहाँ पे है, नेक्स्ट स्टेशन कौन सा है और उसके अलावा जी कब तक ये ट्रेन जो है ये डेस्टिनेशन तक पहुँचेगी। चलें जी, सिंपली चलते हैं ऐप की तरफ। आप लोगों ने प्ले स्टोर पे जाना है, थोड़ा सा मोबाइल को रोटेट कर लें क्योंकि इसी तरह से वीडियो बनी है मेरे से। अच्छा जी, प्ले स्टोर से आप जाएंगे वहाँ पे और वहाँ पे आप लोग पाक रेलवे लाइव ये आप लोग सर्च करेंगे, पाक रेल लाइव, ठीक है, ये ऐप आ जाएगा, बिल्कुल फ्री ऐप है, इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए ये इस तरह से कुछ ओपन हो रहा है। और फिर जी यहाँ पे सारी चीज़ें आ जाती हैं, लाइव ट्रैकिंग, ट्रेन शेड्यूल्स और सारी चीज़ें। ट्रेन शेड्यूल्स में जा रहे हैं, ये सारे के सारी ट्रेन्स आ रही हैं, इन पे आप क्लिक करेंगे आगे आ जाएगा कि इसका क्या शेड्यूल है सारा। ठीक है, Tezgam का आप करेंगे, Tezgam सेवन अप जो कराची से जा रही है, Tezgam एट डाउन जो पिंडी से आ रही है। ठीक है, इसके अलावा जी ट्रेन शेड्यूल्स का आ जाता है कि इनका क्या क्या शेड्यूल है, कौन सी ट्रेन का आ, कौन से सिटी में या ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। इसके अलावा जी स्टेशन अपडेट्स और इस तरह के अगर एड्स आएंगे तो उनको क्रॉस कर दीजिएगा। स्टेशन अपडेट्स में इस तरह से आएगा कि स्टेशन कौन से सिटी में कौन सी जगह पे वो गाड़ी रुक रही है। ट्रेन अपडेट्स में भी इस तरह से आ जाएगा, सारी ट्रेन्स के नाम यहाँ पे आ रहे हैं, बहुत सारे नाम है, ऊपर सर्च कर सकते हैं। हमने जाना है जी लाइव ट्रैकिंग पे। लाइव ट्रैकिंग पे सारी की सारी ये है। Tezgam सेवन अप पे हम लोग जाएंगे, क्लिक करेंगे, ये जी पूरा ऐप यहाँ पे ओपन हो चुका है और इस तरह से आप लोग घुमा लेंगे, थोड़ा सा आपको पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ पे ये जा रही है। ठीक हो गया। अभी जी मैंने ये फोर फरवरी का मैंने यहाँ पे किया है जी स्क्रीन रिकॉर्ड। अच्छा जी, ये कल शाम को जो ट्रेन karachi से गई है ये उसका मैं आपको दिखा रही हूँ। और रात को मैंने ये स्क्रीन रिकॉर्ड किया था तो उस टाइम पे जी ये नीचे सारे टाइम वगैरह आ रहे हैं और डिले अभी से हो चुकी है तकरीबन चार घंटे। ठीक है जी, करंट स्पीड इसकी 52 है और कभी ये देखें फिफ्टी फोर्टी नाइन हो रही है। मैंने पहले आपको बताया स्पीड इतनी ज़्यादा नहीं है, मे बी फॉग की वजह से ये चीज़ें हों। और ऊपर मैं आपको सारा मैप दिखा रही हूँ कि किस तरह से आप लोग रोटेट करते जाएंगे, आपको पता चल जाएगा कि अगला स्टेशन कौन सा है और कितने टाइम पे पहुँचेगा। ठीक है, ये ट्रेन इस तरह से चल रही है यहाँ से और जी आप लोग इस तरह से रोटेट करेंगे। मेहराबपुर नेक्स्ट स्टेशन है और कब तक पहुँचेंगे तकरीबन वो भी सारी डिटेल्स लिखी होती हैं। ठीक है, चूज़ स्टेशन आप लोग करेंगे, rawalpindi किया है मैंने तो यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह से साठ मिनट का। आप लोग यहाँ पे अलार्म लगा सकते हैं कि साठ मिनट पहले या पंद्रह मिनट पहले आपको वो अलार्म बज जाएगा कि जो ट्रेन है वो पहुँचने वाली है। ओके जी, तो इस तरह से बहुत ही इजी हो गया है आपका ये पता करना कि आप लोग अभी कहाँ पे हैं या आप लोगों के घर वाले अपने घर पे बैठ के देख सकते हैं। दोबारा से मैं आपको बता रही हूँ, ऊपर सर्च में भी आप लोग अपनी ट्रेन का लिख सकते हैं तो नीचे आ जाएगा। यहाँ पे जी दोबारा से मैं आपको दिखा रही हूँ, Tezgam सेवन अप है। इस तरह से जी ट्रेन जा रही है और नीचे ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो ट्रेन की है, किस स्पीड में है, कौन सा स्टेशन है, कब तक पहुँचेगी, तो ये सारी की सारी चीज़ें आ रही हैं। आप इसको जितना जूम करेंगे ये सारे आसपास के जितने गांव वगैरह हैं वो भी आपको बताएगा कि एग्जैक्ट ट्रेन किस जगह पे है अभी। ओके जी, अब मैं जूम आउट करके मैं पूरा का पूरा आपको दिखा रही हूँ जी। इस तरह से आप लोग मैप घुमाएंगे, हमारा जी पाकिस्तान का पूरा मैप आ जाएगा। तो एक कोने से जो चलती है karachi के दूसरे कोने पे जाके ये रुकती है। इसके बीच में जी 28 स्टेशंस आ रहे हैं। ठीक है, ये जो सारे ग्रीन ग्रीन आ रहे हैं ये अभी स्टेशंस पे आएंगे और जो ब्लैक हो गए हैं ये स्टेशंस क्रॉस कर चुके हैं। ये थी जी आज की वीडियो, I hope आपको पसंद आई होगी, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी आप सबके लिए। और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँचे। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।